नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम ग्लेनमार्क फार्मा के बारे में बात करने वाले हैं जो कि सात परसेंट हमें भागता हुआ नजर आया और आज की तेजी के चलते एक ब्रेकआउट देखने को मिला है, तगड़ा ब्रेकआउट वॉल्यूम के साथ, तो भारी तेजी की तैयारियां हमें रही है। तो फंडामेंटल्स कैसे हैं, खरीदने के लायक है या नहीं है और खरीदना है तो कौन से लेवल पर खरीदना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। आज हमें ग्लेनमार्क फार्मा में शानदार तेजी देखने को मिली। उसका रीजन है कि पूरा फार्मा सेक्टर ही फिलहाल जोर में दिखाई दे रहा है। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको पता चलेगा मार्केट में जो क्रैश देखने को मिला था मार्च 2020 में, उसके बाद फार्मा सेक्टर ने बहुत ही जोरों शोरों में तेजी की शुरुआत कर दी। लेकिन पिछले कुछ तीन या चार महीनों में उन्होंने अंडर परफॉर्म किया है। दिसंबर के बाद वहां पर ज्यादा तेजी नहीं आई और स्टॉक हमें गिरते हुए नजर आए थे। लेकिन फिलहाल जैसे कोविड के केसेस वापस बढ़ गए हैं, नए हाई पर नए लगाते जा रहे हैं, इस सिचुएशन में फार्मा सेक्टर वापस जोर में आ रहा है और अच्छी तेजी वहां पर देखने को मिल रही है। और ग्लेनमार्क फार्मा भी ऑफकोर्स इसी सेक्टर का है तो इसे भी फायदा हो रहा है क्योंकि बड़ा मैन्युफैक्चर है फेविपिराविर का, जो कि कोविड के लिए काफी ज्यादा यूज होता है। तो ऑफकोर्स इनका डिमांड हमें बढ़ता हुआ नजर आएगा, जिसके कारण स्टॉक में भी हमें तेजी दिखाई पड़ रही है। स्टॉक के बारे में बात करें तो ग्लेनमार्क 571 पर ट्रेड कर रहा है, साढ़े छह परसेंट की तेजी, 16,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 0.44% का डिविडेंड यील्ड है, 40.55 का इंडस्ट्री का पी, जबकि ग्लेनमार्क का 16.8। तो आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा चीप वैल्यूएशन पे स्टॉक अवेलेबल है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में बात करें तो 2.66 का प्राइस टू बुक रेशियो में चलता हुआ नजर आता है। अगर इसे हम दूसरी कंपनीज के साथ कंपेयर करते हैं तो हमें क्लियरली पता चलता है इसका वैल्यूएशन बहुत ही सस्ता है। सन फार्मा का 41 का पी रेशियो, डॉक्टर रेड्डीज का 40 है, सिप्ला का 48 है। प्राइस टू बुक रेशियो आप देख सकते हैं बहुत ही महंगे दिखाई दे रहे हैं। और डिविडेंड यील्ड की अगर बात करें तो ये अपने सेक्टर के पीयर्स के साथ ही चलता हुआ नजर आता है, लेकिन वैल्यूएशन के बेसिस पर बहुत ही ज्यादा सस्ता दिखाई दे रहा है, बहुत ही चीप वैल्यूएशन हमें दिखाई पड़ता है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो फिलहाल आपको पता ही है फार्मा सेक्टर में अच्छा समय नहीं चल रहा था। ये तो कोविड नाइन्टीन ने एक धमाकेदार बूस्ट दे दिया है। बाकी जो यूएस से ज्यादा कामकाज करते थे, जितने भी ऐसी कंपनीज थी वहां पर सिचुएशन खराब हो गई थी। आप कितने भी स्टॉक ले लीजिए, सन फार्मा की बात कर लीजिए, सिप्ला की बात कर लीजिए, ग्लेनमार्क की बात कर लीजिए, सभी स्टॉक आपको नीचे आते हुए नजर आते थे। लेकिन फिलहाल सिनेरियो बदल गया है, तो इसीलिए यहाँ पर आपको पिछले सालों का परफॉर्मेंस अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि पूरा का पूरा फार्मा सेक्टर डाउन ट्रेंड में चल रहा था यहाँ। लेकिन फिर भी रेवेन्यू कंपनी लगातार बढ़ाती जा रही है। 2017 में 9.12 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि बढ़कर 10.83 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। और प्रॉफिट हमें यहाँ पर डिप्लीट होता हुआ नजर आया, लेकिन कोई लॉस देखने को नहीं मिला है, वो भी एक अच्छी बात है। जब सेक्टर में बुरा समय चल रहा होता है तब अब लॉस, लॉस नहीं होना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रॉफिट तो रुक जाता है, ग्रोथ तो रुक जाती है, लेकिन स्टेबिलिटी होना बहुत जरूरी हो जाता है। तो इसीलिए सेल्स ग्रोथ हमें ज्यादा नहीं दिखाई दे रही। पांच सालों में सिर्फ 5.22 परसेंट की सेल्स ग्रोथ हमें दिखाई दी है। अगर प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर सिचुएशन कुछ वैसे ही दिखाई दे रही है। फाइव ईयर में 6.1 परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ हमें दिखाई पड़ता है। आरओई के बारे में बात करें तो पिछले पाँच सालों का एवरेज 17.03 परसेंट है, जो कि ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। बहुत ही एक्सीलेंट तो इसे हम ऑफकोर्स नहीं कहेंगे, लेकिन डिसेंट नंबर है। आरओसी में भी सेम सिचुएशन है, फाइव ईयर का 18.2 परसेंट दिखाई देता है, जो कि एक डिसेंट नंबर दिखाई दे रहा है। डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में बात करें तो 0.27 का डेट टू इक्विटी रेशियो है, तो यहाँ पर डेट जरूर है लेकिन कोई बहुत ही ज्यादा टेंशन लेने वाली बात यहाँ पर दिखाई नहीं देती। अगर 0.5, 0.6 होता है तो थोड़ा सा अलर्ट हो जाना चाहिए, लेकिन वो नंबर से काफी ज्यादा नीचे ही दिखाई दे रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 46.63 परसेंट, एफ I S की होल्डिंग है 25.84 परसेंट, पब्लिक के पास है 18.38 परसेंट का शेयर और डी I S के बारे में बात करें तो 9.16 परसेंट का स्टेक हमें दिखाई देता है। तो ओवरऑल स्ट्रॉन्ग हैंड्स के बारे में बात करें तो 80 परसेंट से भी ज़्यादा हमें स्ट्रॉन्ग हैंड्स में यहाँ पर होल्डिंग दिखाई दे रही है। तो आप देख सकते हैं हम चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि कुछ महीनों से स्टॉक बहुत ही ज़्यादा धीमा हो गया था, ठंडा पड़ गया था एकदम। अगस्त के महीने से कंसोलिडेशन जो शुरू हुआ है अभी तक हमें चलता हुआ नजर आया और अभी फिलहाल ये कंसोलिडेशन टूटा है और शानदार तेजी हमें स्टॉक में दिखाई पड़ी है। फिलहाल स्टॉक बुलिश दिख रहा है, सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर 71 है जो कि ओवरबॉट दिखाई दे रहा है। एमएफआई के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर 83.18 है, यहाँ पर हाईली ओवरबॉट सिचुएशन हमें दिखाई पड़ती है। एमएसीडी में भी ऑफकोर्स बुलिश क्रॉसओवर बना हुआ है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो अपर बैंड को तोड़कर स्टॉक ऊपर निकल चुका है, 550 के लेवल के आसपास पहुंच चुका है। 550 का अपर बैंड है, उससे भी ऊपर 570 के आसपास ट्रेड कर रहा है। मीडियन है 485 का लेवल और लोअर बैंड है 419 का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल 466 है, दो रेजिस्टेंस ऑलरेडी तोड़ दिए हैं और आज तीसरे रेजिस्टेंस पर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। पिवट सपोर्ट 440 पर बनकर आता है। लॉन्ग टर्म के बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं, ऑल टाइम चार्ट देख लेते हैं कैसी सिचुएशन है। तो आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म में स्टॉक ने अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन पिछले कुछ सालों से सिचुएशन पूरी फार्मा सेक्टर की खराब हो गई, तो स्टॉक 1200 के लेवल से हमें नीचे आकर 200 के आसपास भी आता हुआ नजर आया था मार्केट क्रैश में। तो आप समझ सकते हैं बहुत ही बुरा समय ग्लेनमार्क ने देखा है, लेकिन फिलहाल हमें अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। और जिस तगड़े ब्रेकआउट की मैं बात कर रहा हूं ये कोई डेली चार्ट पर नहीं है भाई साहब, मंथली चार्ट पर इतना शानदार ब्रेकआउट हमें दिखाई दे रहा है। आप देख पाएंगे जब से स्टॉक में गिरावट हो रही है, जब से स्टॉक नीचे आना शुरू हुआ है, तो जो इसका 50 मंथ्स का मूविंग एवरेज है, जो ग्रीन लाइन आपके सामने दिखाई दे रही है, 50 मंथ का एवरेज है, वहीं पर स्टॉक रेजिस्टेंस लेता है और वापस हमें गिरावट कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ, आप देख पाएंगे इसी एवरेज से स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आया था और कुछ महीनों तक कंसोलिडेशन में चला गया, कुछ 8 या 9 महीनों तक लंबा कंसोलिडेशन हमें देखने को मिला, लेकिन फिलहाल आप देख पाएंगे फिलहाल हमें अच्छी तेजी देखने को मिल रही है और यहाँ पर एक ब्रेकआउट बनता हुआ नजर आता है। सारे मूविंग एवरेज के ऊपर निकल चुका है ग्लेनमार्क फार्मा, तो एक तगड़ा ब्रेकआउट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
आरएसआई जो कि मंथली आरएसआई है बहुत ही स्ट्रांग हो गई है, 60 के ऊपर निकल चुकी है। डेली में तो ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन ये मंथली है, आप देख सकते हैं मंथली मूविंग एवरेज यहाँ पर पॉजिटिव हो रहे हैं, मंथली आरएसआई यहाँ पर हमें स्ट्रांग होता हुआ नजर आता है। वीकली चार्ट पर भी एक बार देख लेते हैं सिचुएशन कैसे दिखाई दे रही है। तो वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे जो रेजिस्टेंस बना हुआ था वो था इसका 200 वीक्स का मूविंग एवरेज, जो रेड लाइन है, वहीं पर स्टॉक रेजिस्टेंस फेस करता और वापस हमें गिरावट दिखाई पड़ती थी। लेकिन फिलहाल ये लेवल टूट चुका है और वीकली आरएसआई भी स्ट्रांग हो गया है, 66 का वीकली आरएसआई हमें दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल टेक्निकली स्टॉक बहुत ही स्ट्रांग होता हुआ नजर आया। अब यहाँ पर बाइंग के बारे में चर्चा कर लेते हैं, कैसी शानदार बाइंग एमर्ज होती हुई नजर आई है। तो आप देख पाएंगे स्ट्रांग वॉल्यूम्स में आज हमें बाइंग होती हुई नजर आई। आज जो बाइंग हुई है 10 मिलियन से भी ज्यादा शेयर्स यहाँ पर खरीदे गए हैं और सिर्फ आज नहीं पिछले 2-3 दिनों से ऐसा वॉल्यूम हमें दिखाई पड़ रहा है। वीकली में भी देखते हैं तो अच्छी वॉल्यूम हमें दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल आज जो तेजी देखने को मिली, वॉल्यूम बैकअप यहाँ पर हमें दिखाई दिया था। और आज मैं वीडियो बना रहा हूं तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो ये वीडियो बना रहा हूं वो फंडामेंटल पिक कम है, लेकिन टेक्निकल पिक ज्यादा है। हर बार मैं कोशिश करता हूं कि कोई भी स्टॉक में आपको बताऊं तो बताने की कोशिश करूं कि क्यों मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूं, क्या ये टेक्निकल एनालिसिस के दम पे है या फिर फंडामेंटली एनालिसिस के दम पे। इस वीडियो में हमने ग्लेनमार्क फार्मा के फंडामेंटल्स की भी चर्चा की और टेक्निकल्स की भी चर्चा कर लें, लेकिन ज्यादा जोर मैं टेक्निकल्स पर दे रहा हूं क्योंकि फंडामेंटल पिक नहीं है, ये एक टेक्निकल पिक है। तो अगर आप यहां पर खरीदारी करते हैं करंट मार्केट प्राइस के आसपास तो यहां पर ब्रेकआउट की काफी अच्छी सिचुएशन दिखाई दे रही है। करंट मार्केट प्राइस पे ही एक बार स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ था, जब यहां पर न्यूज आई थी दवाई वाली तो स्टॉक को 40% ऊपर भाग गया था, उस लेवल से गिरावट आई। तो अगर ये लेवल 570, 600 का लेवल टूट जाता है तो एक शानदार तेजी दिखाई पड़ सकती है। और टारगेट के बारे में अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में जो इसका रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। जब स्टॉक नीचे गिर रहा था तो इसका जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ था वो 700 के आसपास था, 650 से 700। तो यहाँ पर दूसरा कोई मेजर रेजिस्टेंस आपको दिखाई नहीं देगा, 700 हमें आता हुआ नजर आ सकता है अगर ये तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है, क्योंकि उसके पहले आपको कोई मेजर रेजिस्टेंस चार्ट पर दिखाई नहीं पड़ता है। तो ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर आप एज टेक्निकली बाय करने के बारे में सोच सकते हैं। मैं पर्सनली यहाँ पर ऐसे स्टॉक्स खरीदता हूँ जो कि हमें अच्छा, अच्छे रिटर्न्स दे सकें 1 से 2 सालों में। मैं ये स्टॉक आपको ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, एक पोजिशनल ट्रेड की तरह सजेस्ट कर रहा हूँ। ज़्यादातर लोग क्या है बहुत ही जल्दबाजी में पैसे कमाना चाहते हैं, बस 5 दिन में या इंट्राडे करना चाहते हैं, तो ऐसे में वो थोड़ा लंबा नहीं सोच सकते हैं। लेकिन मैं पर्सनली 2 साल के लिए, 3 साल के लिए और 5 साल के लिए भी टारगेट बेस्ड स्टॉक्स खरीदता हूँ कि ये सोचकर कि कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी और 5 साल के बाद जब पैसे डबल हो जाएंगे या ट्रिपल हो जाएंगे तो वहाँ पर मैं सोचने, बेचने के बारे में सोचूंगा, वहाँ पर मैं प्रॉफिट बुक करूंगा। और जब मैं लॉन्ग टर्म कहता हूँ तो पर्सनली मेरा कोई टारगेट नहीं होता, मैं बस कंपनी में पैसे डालता हूं कि ये कंपनी मुझे पता है अच्छी ग्रो करने वाली है। तो ये मैं आपको डिफरेंस समझाना चाहता हूं। तो यहां पर मैं 1-2 साल का पोजिशनल ट्रेड में आपको सजेस्ट कर रहा हूं, यहां पर आप खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। 570 पर खरीदे ऐसा मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि अच्छी तेजी ऑलरेडी देखने को मिली है, तो स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन दिखाई पड़ सकता है। अगर आपको स्टॉक कहीं पर भी 520 से करके 530 के आसपास नजर आता है तो यहां पर आप खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। 650, के टारगेट्स हमें दिखाई पड़ सकते हैं। और अगर स्टॉप लॉस के बारे में बात करें तो स्टॉप लॉस आपको ऑफकोर्स यहाँ पर थोड़ा सा डीप लेना पड़ेगा। स्टॉप लॉस जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा वो होगा यहाँ पर फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस। अगर आपको स्टॉक इससे नीचे जाता हुआ नजर आए तो आपको लॉस बुक करने के बारे में सोचना चाहिए। I hope मैं आपको समझा पाया हूं कि स्टॉप लॉस क्या रखना है, टारगेट क्या रखना है और क्यों मैंने ये स्टॉक सिलेक्ट किया। मेरा मे, मेरा मेन मकसद यही है वीडियो बनाने के पीछे कि आपको पता चले कैसे स्टॉक की एनालिसिस की जाती है, कैसे मूविंग एवरेजेस पे आपको यहाँ पर ब्रेकआउट देखना चाहिए, वॉल्यूम को यहाँ पर देखना चाहिए, वॉल्यूम क्या आया है। अगर वॉल्यूम नहीं होता तो जनरली ब्रेकआउट फेल हो जाता है, वापस स्टॉक हमें नीचे आता हुआ भी नजर आ सकता है। तो इस स्टॉक को आप अपने हिसाब से स्टडी कर सकते हैं और उसके बाद ही आपको पोजीशन लेने के बारे में सोचना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.